Hello guys, welcome to Pepcoding's YouTube channel. और आज हम जो क्वेश्चन देखने वाले हैं उस क्वेश्चन का नाम है रो जीसीडी। इसमें हमें दे क्या रखा होगा, दो एरेज दे रखी होंगी, एक एरे एन साइज़ की, दूसरी एरे एम साइज़ की। दोनों एरेज का साइज़ टेन की पावर फाइव तक जा सकता है। हमें कैलकुलेट क्या करना है, हर जे की वैल्यू के लिए इन सारी टर्म्स का जीसीडी कैलकुलेट करना है। यानी अगर हम एग्जाम्पल लें तो लेट सपोज फर्स्ट एरे है ये A naught A one A two up to up to A N minus one, दूसरी एरे है B naught B one B two up to up to B N N minus one. तो हमें ये सारे जी सी डी कैलकुलेट करके प्रिंट करने हैं। जी सी डी है क्या, एक बार A naught A one A two up to A N minus one तक बी नॉट ऐड कर दो हर टर्म में, जो भी जी सी डी आए उसको कैलकुलेट करो। फिर अगली बार बी वन ऐड कर दो हर टर्म में, जो भी सी जी सी डी आए उसको कैलकुलेट कर लो और प्रिंट कर दो। फिर अगली बार बी टू ऐड करो, फिर बी थ्री, फिर B four and B M minus one. तो ऐसे टोटल जितने भी सारे जी सी डीज़ आएंगे उन सबको प्रिंट करना है एक एक करके। तो अगर हम सबसे ब्रूट फोर्स अप्रोच देखें, बेसिकली सबसे नाइव अप्रोच क्या हो सकती है, सारे जी सी डीज़ कैलकुलेट कर लो। सारे जी सी डीज़ अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या आएगी, एक जी सी डी कैलकुलेट करने की आएगी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, जितनी टर्म्स है उस जी सी डी में। तो टर्म्स कितनी है, एन टर्म्स है। एन टर्म्स को, एन टर्म्स का जी सी डी कैलकुलेट करने के लिए टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आ जाएगी N into log of minimum of A comma B. तो लॉग ऑफ वैल्यू ले लेते हैं, लेट सपोज वो वैल्यू किस रेंज में लाई कर रही होगी, जो ए की वैल्यू या फिर बी की वैल्यू है वो है टेन की पावर एटीन तक। तो वैल्यू जो होगी लॉग ऑफ वैल वो टेन की पावर एटीन तक जाएगा। तो इसको इग्नोर भी कर दें एक बार के लिए, तो हमारी जो जी, एक जी सी डी कैलकुलेट करने की कॉम्प्लेक्सिटी आएगी वो आएगी ऑर्डर ऑफ एन। लेकिन हमें कितने जी सी डी कैलकुलेट करने हैं, हमें तो टोटल जितने बी की वैल्यूज़ हैं जो कि हैं B naught B one B two B M minus one, तो हमें एम जी सी डीज़ कैलकुलेट करने हैं, एम जी सी डीज़। तो टोटल टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या आ गई, एक, एक जी सी डी को कैलकुलेट करने के लिए एन और एम जी सी डीज़ को कैलकुलेट करने के लिए एन इंटू एम, यानी order of N into M time complexity आ गई। लेकिन क्योंकि दोनों एन और एम की वैल्यू टू, टू इंटू टेन की पावर फाइव दे रखी है, तो यहाँ पर अगर हम डालेंगे एन की वैल्यू टेन की पावर फाइव इंटू एम की वैल्यू टेन की पावर फाइव, तो ये तो ऑर्डर ऑफ टेन की पावर टेन चला जाएगा, यानी टी एल ही दे देगा। तो हमें कुछ और अच्छा सोचना पड़ेगा। तो एक बार कुछ एनालाइज करते हैं।
लेट सपोज हमें जीसीडी कैलकुलेट करना हुआ 12 और 20 का, तो हम करते क्या थे लॉन्ग डिवीजन में, 20 अंदर लेते थे एज अ डिविडेंड, 12 बाहर लेते थे एज डिवाइज़र, डिवाइड करते थे, क्वोशेंट आता था 1, 12 वन ज़ा ट्वेल्व, माइनस में रिमाइंडर क्या आएगा 8। अब जो रिमाइंडर आता है वो बनता है नया डिवाइज़र, और जो डिविडेंड बनता है वो क्या बनता है, पुराना पुराना डिवाइज़र। तो जो पुराना डिवाइज़र था 12 वो बन गया अब डिविडेंड। 12 को डिवाइड करेंगे तो क्या बेसिकली क्वोशेंट आएगा 1 एंड रिमाइंडर आएगा 8, और सॉरी हमारा जो यहाँ पर आएगा एट वन ज़ा एट आएगा और तो रिमाइंडर आएगा 4। अब अंदर जाता था पुराना डिवाइज़र यानी डिविडेंड बनता है 8। अब 8 को 4 से डिवाइड करेंगे तो क्वोशेंट आएगा 2, तो फोर टू ज़ा एट एंड रिमाइंडर 0। तो हम देख क्या पा रहे हैं, जो भी 20 और 12 का जीसीडी हो, क्या वो 8 और 12 के जीसीडी के बराबर नहीं होएगा? यानी जीसीडी ऑफ 20 कॉमा 12 क्या जीसीडी ऑफ 12 कॉमा 8 के बराबर होगा? हाँ भाई होगा। जो जीसीडी 20 और 12 का है यानी 4, वही तो जीसीडी 12 और 8 का है। तो अगर हम 20 और 12 को एक्स और वाई लिख दें, 20 को लिख दिया एक्स, 12 को लिख दिया वाई, तो क्या GCD of x comma y GCD of 12 कैसे आएगा? बेसिकली जो भी पुराना वाई है। 8 कैसे आया? 20 माइनस ट्वेल्व, तो एक्स माइनस वाई। क्या एक फार्मूला मिल गया हमें? GCD of x comma y, क्या GCD of x minus y comma y बन गया? यानी कोई भी दो टर्म्स का जीसीडी उन दोनों टर्म्स में से किसी एक टर्म को माइनस कर दो। अगर y को माइनस करते हैं तो y comma x minus y. Similarly उल्टा भी लिख सकते हैं, GCD of x comma y क्या बन सकता है, GCD of x comma y minus x. तो इस फॉर्मूले का हम यूज़ करेंगे टाइम कॉम्प्लेक्सिटी को रिड्यूस करने के लिए। तो ये अगर हम यहाँ पर देखें, अगर इन सारी टर्म्स में से अगर हम पहली टर्म को सब्ट्रैक्ट कर दें, इन बाकी बची हुई टर्म्स में पहली टर्म को सब्ट्रैक्ट कर दें, यानी ये वाला फॉर्मूला लगाएं, GCD of x comma y क्या बनता है, GCD of x comma y minus x. तो अगर हम बाकी बची हुई सारी टर्म्स में पहली टर्म को सब्ट्रैक्ट कर दें तो जीसीडी सेम रहना चाहिए। तो अगर हम सारी टर्म्स में जीसीडी को सब्ट्रैक्ट करेंगे, बेसिकली ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे, तो हमें क्या मिलेगा, यहाँ पर मिल गया हमें जीसीडी ऑफ पहली टर्म तो सेम रहेगी, एक्स का तो एक्स ही रहता है, यहाँ पे बनता है वाई माइनस एक्स, तो एक्स का तो एक्स ही रहा, तो GCD of a naught plus b naught, बाकी सारी टर्म्स में से ये टर्म माइनस कर दो, ये वाली टर्म माइनस कर दो, तो ए वन plus B naught minus A naught plus B naught. Minus करेंगे तो आ, तो बेसिकली हमारा क्या कैंसिल हो गया, यहाँ पे बी नॉट है तो बी नॉट से बी नॉट कैंसिल हो गया, बचा क्या A one minus A naught. अब दूसरी टर्म में से A naught plus B naught को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या बचेगा, A two plus B naught minus में ए नॉट माइनस में बी नॉट। तो यहाँ पर भी सिमिलरली बी नॉट से बी नॉट कैंसिल हो गया, तो बचा क्या A two minus A naught, A two minus A naught. फिर क्या बचेगा A three minus A naught. Last में क्या बचेगा A N minus one minus A naught. लेकिन एक जीसीडी कैलकुलेट करने के लिए अभी भी मेरे को दिख रहा है कि टाइम कॉम्प्लेक्सिटी तो ऑर्डर ऑफ एन जाएगी, लेकिन अगर हम दूसरी टर्म भी देखें, इसमें भी पहली टर्म को माइनस कर दे सारी टर्म्स में से बची हुई, तो क्या आएगा A naught plus B one तो एज इट इज़ रहा, A one plus B one minus A naught plus B one, तो क्या रहा बी वन से बी वन कट गया, बचा क्या A one minus A naught, फिर A two minus A naught, फिर A three minus A naught, up to up to A N minus one minus A naught. इसमें पहली टर्म को माइनस करा तो क्या बना A naught plus B B two तो सेम रहा, बाकी सारी टर्म्स में से A naught plus B two को माइनस करेंगे तो क्या रहेगा A one minus A naught, A two minus A naught, up to up to A N minus one minus A naught. तो हम कोई प्रॉपर्टी देख पा रहे हैं, लास्ट टर्म में से भी एक बार पहली टर्म को माइनस कर देते हैं, लास्ट जीसीडी में सारी टर्म्स में से इस वाली टर्म को माइनस कर दिया तो पहली टर्म तो एज इट इज़ रहती है, एक्स का एक्स ही रहता है, तो A naught plus B of M minus one ही रहा, बाकी सारी टर्म्स में से पहली टर्म माइनस करी तो क्या बच गया A one minus A naught, A two minus A naught, A three minus A naught, up to up to A N minus one minus A naught. तो हम कुछ अब कॉमन देख पा रहे हैं, पहले जीसीडी में इन सब का जीसीडी लेना है, दूसरे जीसीडी में वापस इन सब का जीसीडी लेना है, तीसरे जीसीडी में भी इन सब का जीसीडी लेना है, लास्ट वाले जीसीडी में भी इन सब का ही जीसीडी लेना है। तो हमारा आंसर क्या बना, जो बेसिकली जीसीडीज आए, अगर इस इस पूरे जीसीडी को हम इनिशियली कैलकुलेट करके रख लें, लेट सपोज हमने इनिशियली कैलकुलेट करके रख लिया जीसीडी और जो भी वेरिएबल है उसको नाम दे दिया कुछ, अगर लेट सपोज जीसीडी हम नाम दे देते हैं, वो क्या आएगा GCD of A one minus A naught comma A two minus A naught comma A three minus A naught up to up to A N minus A naught. Let suppose ये इनिशियली हमने प्री कैलकुलेट करके रख लिया। अब क्या बची टर्म्स, अब हमें जो कैलकुलेट करना रह गया है वो क्या रह गया है, इन सब जगह पर, इन सब जगह पर ये जो जीसीडी आया है वो रिप्लेस कर दो, इन सब जगह पर ये जो जीसीडी है उसको रिप्लेस कर दिया।
तो कॉमा जो भी जीसीडी आया, कॉमा जो भी जीसीडी आया, जीसीडी जीसीडी। तो अब क्या देखेंगे, अगर हमने फॉर्मूला लगाया, कौन सा formula, GCD of x comma y is equals to GCD of x comma y minus x, simply जो डिराइव करके आ रहा है उस फॉर्मूले को लगाकर पहले तो हम ये कैलकुलेट कर लें, GCD of a one minus a naught, a two minus a naught up to up to a n minus a naught. इसमें कितना टाइम लगेगा, जितनी टर्म्स होंगी, तो इसमें तो एन टर्म्स है तो इसमें एन टाइम लग गया। लेकिन अब जब ये कैलकुलेट करेंगे तो अलग से एम टाइम लग जाएगा क्योंकि एम टर्म्स है इसमें। तो टोटल टाइम कितना लग गया, एक, एक टर्म को कैलकुलेट करने के लिए सिर्फ कांस्टेंट टाइम लगा है, दो टर्म्स का बेसिकली जीसीडी लिया है जो कि लॉग में आता है और ऑलमोस्ट कांस्टेंट मान सकते हैं। तो टोटल टाइम कितना लगा, एम टाइम लगा। तो पहला एन और अब का एम, तो एन प्लस एम टाइम में हम क्वेश्चन को सॉल्व कर पा रहे हैं। N plus m into some constant जो कि होगा लॉग ऑफ वैल्यू, और वैल्यू क्या है टेन की पावर एटीन, तो लॉग ऑफ टेन की पावर एटीन, तो एटीन को बाहर लेके जाएंगे तो एटीन इंटू लॉग ऑफ टेन जो कि थ्री के अराउंड होता है। तो ये तो कुछ कांस्टेंट है, इसको तो इग्नोर कर सकते हैं। तो बेसिकली टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हमने एन इंटू एम से एन प्लस एम रिड्यूस कर ली using simple formula of GCD. और फार्मूला क्या है वो, वो फार्मूला है GCD of x comma y is equal to GCD of x comma y minus x. ये कैसे आया, ट्वेल्व और ट्वेंटी का जो जीसीडी आता है वही तो उनके जब हम लॉन्ग डिवीजन करते हैं तो ट्वेंटी में से ट्वेल्व माइनस करते हैं तो एट रिमाइंडर आता है। अब एट को बनाते हैं हम अपना नया रिमाइंडर, अपना नया डिवाइज़र, और जो हमारा डिविडेंड बनता है वो बनता है पुराना डिवाइज़र, तो ट्वेल्व। तो जो ट्वेंटी कॉमा ट्वेल्व का जीसीडी आएगा वही तो ट्वेल्व कॉमा एट का आएगा, यानी जो एक्स और वाई का जीसीडी आएगा वो। तो हमें इनपुट मैंने ऑलरेडी लिख रखा है, इनपुट में क्या दे रखा है, जो एन और एम की वैल्यूज़ है, तो और दोनों एरेज जो हैं लॉन्ग में मैंने इनपुट ले लिया है और जीसीडी का फंक्शन मैंने ऑलरेडी लिख रखा है। तो हमें करना क्या है, सबसे पहले जो रिमेनिंग जीसीडी है उसको मैं लिख देता हूँ रिमेनिंग जीसीडी, वो क्या होगा, a one minus a naught, a two minus a naught, इन सब की वैल्यूज़, इन सब की वैल्यूज़ को कैलकुलेट करना है। तो इनिशियली ले लिया ज़ीरो, लूप कहाँ से लगाना है, वन से, a one minus a naught, a two minus a naught, one से लेकर एन तक लूप लगाया और कैलकुलेट कर लिया रिमेनिंग जीसीडी, जो कि आएगा जीसीडी ऑफ अभी तक का GCD comma a of i minus a naught. अब इसमें एक दिक्कत है, क्या दिक्कत है, ए ऑफ आई अगर ए नॉट से छोटा हुआ तो ये जो पूरी वैल्यू है ये नेगेटिव चली जाएगी, तो उससे बचने के लिए हम क्या करेंगे, इस वैल्यू का एब्सोल्यूट ले लेंगे।
तो हमने जीसीडी कैलकुलेट कर लिया। अब जो सारे जीसीडी प्रिंट करने हैं वो कैसे करेंगे, ज़ीरो से लूप लगाकर एम तक सारे जीसीडीज को कैलकुलेट करने के लिए जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, GCD of A of zero plus B of I. ये तो देखा था हमने, A of zero plus B of I, A of zero plus B of I, A of zero plus B of I. तो A of zero plus B of I comma अभी तक का जो G C D remaining G C D हमने निकाल लिया। ये भी जो भी जीसीडी आया इसको हमने आंसर में प्रिंट करवाया और आंसर को प्रिंट कर दिया। तो एक बार चला के देख लेते हैं। हमारा जो इनपुट है वो मैंने ले लिया है, आउटपुट आया टू थ्री एट ट्वेंटी फोर और हमें जो एक्सपेक्टेड आउटपुट था वो भी क्या था, टू थ्री एट ट्वेंटी फोर। तो एक बार अपने कोड को सबमिट करके देख लेते हैं। मैंने वैसे ऑलरेडी सबमिट कर रखा है तो ये कोड चल जाना चाहिए। तो आई होप आपको क्वेश्चन समझ आया होगा। अगर क्वेश्चन समझ आया तो वीडियो को लाइक करो। Till then bye bye.